हेलो इस्ट्रेंट, आज हम हीट ट्रांसफर्स रेलेटेड मल्टिपल चैस कोश्चन को करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट कोश्चन से हमारा फर्स्ट कोश्चन है हीट एनर्जी रिसीवड बाइदा आर्थ फॉर्म दसन इस ड्यूर्ट तू सन के द्वारा अर्थ पे जो हीट एनर्जी रिसीव की जाती है वो किसकी वज़े से होती है तो फर्स्ट ऑप्शन कन्वेक्शन, रेडियेशन, रेफ्लेक्शन अफ लाइट और ट्रांसमिशन अफ लाइट तो सन के द्वारा जो हीड एनर्जी अर्थ पर रिसीव की जाती है वो हमारे इलेक्ट्रमेगनेटिव वेव्स की फॉर्म में होती है इलेक्ट्रमेगनेटिव रेडियेशन होता है हमारा तो यहां पर जो हमारा ओप्षन होगा वो रेडियेशन राइट ओप्षन होगा कि जो कंवेर्शन है यह हमारा फ्लीटकी केस में होता है गैसर और लीकेट के Vert to Raidation पर हमें मीडियन की अपशक्त नहीं होती है और शन से आर्थ तक Чिहां हमारी भी जी डिसीव की जाती है जो हमारी हीट पहुचती है एलेक्टो मैगनेटिव वेट्स की फर्म में उसके लिए सन और आर्थ के बीच में कोई भी मीडियम नहीं होता है तो रेडियेशन में हमाई मीडियम के आउशकता नहीं पड़ती है और रफ्लेक्शन अफ लाइट हमारा त रेफ्लेक्टेड होके बैख हो जाता है तो वह हमारा रेफ्लेक्शन अफ लाइट के लाता है तो यह भी हमारा नहीं होगा और प्रांस्मिशन अफ लाइट में क्या होता हमारा जो लाइट हमारी इंसिडेंट होती है सर्केस पर वह हमारी चांस्मिट हो जाती है आगी की औ तो ये भी हमारा राईट ऑप्शं नहीं होगा तो रेडियेशन अमारा क्या होगा राइट tarton नेश कोशन है इनिसीवीटि व परीफェक्ट्ली ब्लेख बॉड़ी इज तो ब्लैक बॉड़ी की जो इमिसीवीटि होती है वो क्या होती है तो इमिसीवीटि इने unsere वो किसी भी सर्फिस से जो हीट रेडियेट होती है तो हीट रेडियेट होने की जो एबिलिटी होती है किसी भी सर्फिस से वो हमारी इमिसिविटी कहलाती है तो जो पर्फेक्टली ब्लैक बॉड़ी की इमिसिविटी वो थो है वो हमारी क्या होती है? बन होती है कि निष्ट कोशन है एंप्जॉफीज़ेशन पाभर और फर्फेट् Всем이ось ब्लीटी को ये ये जो तो लिए हीट को में हट वटीसाद black body is तो जो हमारी black body होती है तो black body हमारी नहीं तो transmission करती है heat का और नहीं heat को reflect करती है ये जो totally हमारी radiation incident होती है totally हमारा radiation surface पे provide होता है black body पे provide होता है तो black body उस से total amount of radiation को absorb कर लेता है तो इस वज़े से जो absorptivity होती है black body की वो होती है 1 होती है और ये black body energy का transmission भी नहीं करती है और नहीं reflection करती है total amount को vů total radiation के amount को absorb कर लेती है इसलिए जो absorptive power होती है perfectly black body की वो क्या होती है हमारी 1 होती है next question है if the temperature of the sun is doubled the rate of energy received on the earth will be increased by the factor of तो जैसा कि हम जानते है Stephen Walshman नौक अकॉर्डिंग जो हमारी total emissive power होती है वो हमारी क्या होती है total emissive power of a black body is proportional to fourth power of absolute temperature होती है तो इसके according जब हम temperature को double करेंगे तो जो हमारी rate of energy है और पे जो receive होगी वो हमारी increase हो जाएगी fourth power के according यानि की 2 into 2 into 2 into तो तो यह हमारे क्या जाएगा 16 तो राइट अश्रा हमारे क्या हो जाएगा 16 यानि कि अगर हम sun के temperature को double कर देते हैं तो जो rate of energy earth पे receive होगी यानि कि जो energy हमारी receive होगी earth पर उसकी rate हमारी 16 फेक्टर तक increase हो जाएगी अगला कोश्चन हमारा यह बॉड़ी एट हाई टेंप्रेचर पी केल्विन टेंप्रेचर पर जो हमारे यह पर क्या है तो हाइट टेंप्रेचर पर जो हमारी बॉड़ी एट करती है वह किस रेट से हीट को रेडियेट करती है तो वह जैसे मैंने अभी आपको यहां पर बताया कि जो हमारी अकॉर्डिन टो इस्टीफन बोल्ट में लो जैसे कि यहां पर मैंने आपको बताया था कि जो एमिस्टी पावर होगी वह एपसुल्ट तो यहां से 4th एपसुल्ट टेंपरेचर की 4th पावर के प्रपोर्शनल होगी तो राइट ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा Fourth power of temperature next question is the process of heat transfer in which heat is transferred with actual migration of medium particles is known तो ऐसे जो हमारा हीट ट्रांसफर होता है उसमें किस प्रॉसेस में या फिर किस मोड में जो हीट का ट्रांसफर होता है वो मीडियम पार्टिकल के माइग्रेशन के दौरा होता है तो यह जो process होता है हमारा medium particles को migration होता है यह actually हमारा convection में होता है जहां पर हमारे fluid यूज़ किया जाता है और वहां पर हमें यह properly दिखाई देता है कि किस तरह से medium के particles migrate होते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे तो right option हमारे क्या हो जाएगा convection लेस्ट कोशन है आप black body is at a temperature of 500 Kelvin it emits energy at a rate which is proportional to तो जैसा ही मैंने आपको उपर बताया था कि according to Stephen Boltzman law जो हमारी emissive power होगी वो proportional होगी 4th power of absolute temperature तो यहाँ पर temperature हमारा क्या है 500 Kelvin तो यह क्या हो जागा हमारा that option 500 की power 4 अगला question है if a is close to 0.72 r is close to 0.24 then the value of t is तो यह हमारी absorptivity को शो कर रही है r हमारी reflectivity को शो कर रही है और t हमारे transmittivity को शो कर रही है तो जैसा कि हम जानते हैं किसी भी body के लिए absorptivity यहाँ कि a reflectivity और transmittivity उन तीनों का जो सम होता है वो वन के एक पर होता है तो यहाँ पर हम दोनों की value रख देंगे 0.72 plus 0.24 और इसे जब हम 1 में से subscribe करेंगे तो 30 को शो क्या आजाएगा 1-0.72 plus 0.24 तो 30 को शो क्या आजाएगा 0.04 तो transmittivity की value क्या हो जाएगी 0.04 लेक्ट हमारा question है according to wine's law तो wine's law जो होता है हमारा वो क्या होता है तो यहाँ पर देखिए maximum wavelength और temperature का जो product होता है वो constant होता है according to wine's law तो right option हमारा क्या हो जाएगा first one option हमारा right हो जाएगा जरकि बाकी सब option हमारे wrong हो जाएगे तो यह हमारे कुछ questions थे ही transfer से related तो लुटिए पर पर आएगे